गाइस इस वीडियो में मैं आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट कुछ चीज़ें बताने वाला हूँ, क्योंकि जो भी लोग asus का laptop लेना चाहते हैं, स्पेशली asus tuf version का कोई भी मतलब कोई भी मॉडल लेना चाहते हैं, तो उनके लिए ये जानकारी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो भाई वीडियो को पूरा देखना है, ज़्यादा लंबा वीडियो नहीं होगा क्योंकि ये मेरे laptop के रिगार्डिंग ही है। आप, मैंने पहले भी मैंने इस laptop को, laptop का मैंने वन ईयर का रिव्यू मैंने डाला था, ठीक है। और ये laptop अभी तक दो साल नहीं हुआ है, ठीक है, लगभग डेढ़ साल के ऊपर है। मैंने ये ट्वेंटी टू के नवंबर में लिया था। तो जो भी लोग मेरे चैनल में सब्सक्राइब किए हैं, जो भी है, तो वो लोग को पता है कि मैंने ये उसका unboxing प्लस उसका एक साल के बाद मैंने इसका रिव्यू डाला है ऑलरेडी, ठीक है। तो उस वीडियो में मैं, उस वीडियो में मैंने बताया था कि उसका जो Wifi और Bluetooth का ऑप्शन जो है इससे गायब हो गया था, लेकिन एक अपडेट के अपडेट के बाद वो फिर से आ गया था, ठीक है। लेकिन अभी मैं ये लगभग दो महीने से, ठीक है, दो मुझे लगा कि फिर एक कोई अपडेट आएगा तो ठीक हो जाएगा, लेकिन दो महीने हो गए, लेकिन अभी तक इसमें Wifi Bluetooth का ऑप्शन नहीं आ रहा है, ठीक है। मैं सेटिंग्स में जाके भी देखता हूँ तो यहाँ पर भी आ, कोई Wifi का ऑप्शन नहीं दिखा रहा है, सिर्फ इथरनेट कनेक्शन है। मैंने ये यहाँ पे मैंने मोबाइल से मैंने डाटा केबल लगा के मैंने ये नेट कनेक्ट करके रखा है, आप देख सकते हो इसका सिंबल आ रहा है, लेकिन आ, कोई मतलब Wifi का ऑप्शन Bluetooth का ऑप्शन नहीं दिखा रहा है। देखो मैं यहाँ पे एक डिवाइस ऐड कर अगर मैं करता हूँ Bluetooth के थ्रू, तो यहाँ पे दिखा रहा है कि on this Windows device turn on Bluetooth. इसमें Bluetooth है लेकिन नहीं दिखा रहा है। एक डायग्नोज करने के बाद पहले पहले आता था, ठीक है, मतलब दो महीने के पहले, मतलब जब भी मैं laptop को ऑन करता हूँ ऑटोमेटिक गायब हो जाता है, फिर रिस्टार्ट करता हूँ तो आ जाता है। लेकिन अभी रिस्टार्ट करता हूँ, कुछ भी करता हूँ, मैंने ये पूरा फैक्ट्री रीसेट किया था, फिर दो दिन तीन दिन तक, तीन दिन, तीन दिन तक चला, फिर गायब हो गया, ठीक है। और अभी ये हाल है। तो यहाँ पे डायग्नोस करने के बाद देखते आता है कि नहीं। अभी शायद Bluetooth आ गया होगा, नहीं आया, चलो देखना क्या दिखा रहा है। मतलब 90% asus tuf के यूज़र्स को सेम प्रॉब्लम हो रहा है। अगर कोई भी मेरा ये वीडियो देख रहा है और उसके पास टफ laptop है और सेम इशू अगर है भाई, तो प्लीज़ यार कमेंट करो, इसका कोई सोल्यूशन ढूंढना पड़ेगा। लेकिन नहीं तो यार पूरा मतलब चार पाँच हज़ार तक आपका लग सकता है, ठीक है, इसमें चेंज करने में। ये देखो यहाँ पे एरर एरर शो कर रहा है कि इसमें Wifi शो नहीं कर रहा है, Bluetooth इसको डिटेक्ट नहीं कर पा रहा है, तो ये इशू है। यहाँ पे आपको टेस्ट अगेन करने के बाद भी मतलब जो भी है ये डायग्नोस्टिक रिजल्ट है, ठीक है। तो भाई ये इशू है। तो भाई asus, जो भी asus का laptop लेने वाले हो भाई, अभी मैं बता रहा हूँ मत लो, मैं ये इशू भोग चुका हूँ अभी तक, मतलब कोई इसका सोल्यूशन नहीं मिल रहा है। आ, मैंने कस्टमर सर्विस पे कॉल किया तो वो बोले कि सर्विस सेंटर में जाने के उसमें आपके eight hundred rupees service cost लगेंगे और इसके बाद आपको जो भी अगर मुझे तो लगता है मतलब सर्विस सेंटर जाओगे तो पार्ट ही चेंज करना पड़ेगा, तो पार्ट चेंज करने में उसके चार पाँच हज़ार लग सकता है, पता नहीं प्राइस कितना होगा, लेकिन फाइव थाउजेंड पकड़ कर चल लो। तो ये इशू है। और हाँ, और एक इशू है इसमें, जो एक टाइप सी का पोर्ट है ना, दो टाइप सी का पोर्ट है, थंडरबोल्ट वाला काम कर रहा है, दूसरा वाला काम नहीं कर रहा है, ठीक है। तो और एक इशू है, मतलब मैं इसे कहीं पर भी मैं कैरी नहीं करता हूँ, ठीक है। मैं ये पूरा घर में ही यूज़ करता हूँ, अभी तक मैं कहीं पर भी आज तक कैरी नहीं किया, एकदम संभाल के हफ्ते में एक बार मैं इसे क्लीन करता हूँ, बहुत ही संभाल के मैं यूज़ करता हूँ, फिर भी ये इशू है। तो भाई जो भी लोग asus का laptop ले रहे हैं भाई, सोच लो यार लेने से पहले, मैं तो बोल रहा हूँ कि मत लो asus, ठीक है। कोई और दूसरा ऑप्शन, मतलब जो भी gaming laptop ले रहे हो, प्रेडेटर थोड़ा पाँच हज़ार अगर ज़्यादा भी लगता है तो भाई ठीक है, ठीक है, नहीं तो भाई आपका खर्चा बढ़ेगा वैसे भी एक साल दो साल के बाद, क्योंकि जो लोग एक्सटेंडेड वारंटी ले रखे हैं वो तो ठीक है, मतलब वो लोग का तो ठीक है, लेकिन बाकी का मतलब हो जाएगा काम तमाम।
और एक चीज़ भाई, मैं अभी ये वीडियो एडिट कर रहा था, ठीक है, मैं वॉइस ओवर अभी मैं दे रहा हूँ, ठीक है, तो उस समय तो रिकॉर्ड नहीं कर पाया, तो अभी मैं ये वॉइस ओवर ऐड कर रहा हूँ। मुझे अभी अभी एक कॉल आया, मैं ये वीडियो एडिट कर रहा था, मेरे दोस्त का एक asus VivoBook का laptop है, उसमें भी सेम प्रॉब्लम है। तो भाई सोच लो भाई, asus का डिवाइस मत लो। मैं बहुत ही, मुझे बहुत गुस्सा आ रहा है यार अभी।
बाकी यार सब्सक्राइब कर ही दो भाई, इतने सारे आपको जानकारी तो दे रहा हूँ भाई। और एक इम्पोर्टेंट वीडियो भाई आ रहा है भाई, जो लोग यूट्यूबर्स लोग ब्रांड्स आपको मिल के स्कैम कर रहे हैं, ठीक है, मिल के आपको गलत इंफॉर्मेशन दे रहे हैं, तो वो उससे रिलेटेड कुछ एक वीडियो आने वाला है भाई, देखना, ठीक है। सब्सक्राइब कर देना, मैं ज़्यादा तो नहीं बोलता वीडियो में सब्सक्राइब करने के लिए, बाकी आपकी मर्ज़ी, अगर अच्छा लगता है कंटेंट तो तभी करना, नहीं तो मत करो।